और आज का वे कि के बारे में पढ़ेंगे और इस पहले हम जानते ही कि reverse दो टाइप की होती है हिमालियन और पैंसलर और हिमालियन सारी डियो समें کवर अप बसे औरatanिन अभी तक आहलों तो सारी कवर कर चुग मैं यह यह बची हुई है कावे लिगा अगर आपको वेघ्व को पूराने सारे रिवर्स यतने भी डियों देखने है तो आप इस वीडियो के नीछे दिस्क्रिप्शन डिया रहता है, उसमें मैंने सारे रिवर्स के लिंक सेहर किये हुएं तो आप जाके उन लिंक पर क्लिक करके आप उस फर्टिकुलर रिवर को पूरे डिटिल में और लेन को इनकी Tributereais को याद करने के तरीके भी वीडियो में दिये हुए तो आप आप जाके देख सकते हैं तो अगर मैं Wediesดने की बात करूं इसमें नाडू में जाती है फिर आगे ये बे ओफ पेंगॉल में जाके सबमर्ज हो जाती है और इसकी अगर लेंथ की बात की जाए तो इसकी लेंथ है इस अबाउट 765 किलोमेटर तो अब हम रिवर के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं थोड़ा डिटेल में तो कावेरी रिवर का सबसे पहले हम सोर्स पॉइंट देखते हैं जहां से ओरीजनेट होती है ताला कावेरी कोड गाद इसyond यह कॉड़् का में करनाट अंच करक्नाट का में यहां से ओर इसे और यहां से ओरिजनेट होने के बाद आगे बढ़तीए यहाँ पर एक डैम बढ़ता है जिस डैम का नाम है क्रिस्टनराजा सागर और यहीं पर दो रिवर्स एक रिवर्स यहाँ से निकलती है जिसका नाम है हेमवती और एक इसमें यहाँ आके मिलती है जिसका नाम है यगाच्छी तो ये दोनों आके left side से इस river में मिल जाती हैं left tributaries हैं तो ये दोनों हेमवती और यगाची यहां से इस point में मिलके further ये आके कावेरी में मिल जाती हैं तो ये left side से आ रही हैं तो इन्हें left tributaries कहा जाएगा और अगर right side की बात करें तो यहां से भी एक river आके मिलती है जिसका नाम लक्षमन्तीर था है और फिर जब हम आगे बढ़ेंगे तो यहां पर city पढ़ती है माईसूर जो city है वो यहीं पर पढ़ती है इसी के किनारे और इधर से right hand side से एक और tributary आके मिलेगी जिसका नाम है काबानी फिर अगर थोड़ा और आगे जाएंगे तो फिर एक right side से एक और tributary आके मिलेगी जिसका नाम है सुर्नमती और स्वर्नवती के बाद यहीं पे थोड़ा सा आगे अगर जाएंगे तो यहां पे एक फॉल पड़ता है जिसको कावेरी फॉल कहा जाता है तो यह याद रखें आपका वेरी फॉल और फिर जब थोड़ा और आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से एक रिवर आएगी जिसका नाम है शिम्शा तो अगर हम और आगे बढ़ेंगे तो शिम्शा के बाद एक राइट हैंड साइट से फिर एक ट्रिब्यूटरी आके मिलती है जिसका नाम है अरकावती और अरकावती के बाद एक और राइट हैंड साइट से ट्रिब्यूटरी आएगी जिसका नाम है चोवराई और यहाँ पर वो पॉइंट आता है जहां से यह रिवर करनाटका से अब तामिल नाडू में एंटर करती है और यहाँ पर एक रेजर्वाइर पढ़ता है जिसको स्टैनले रेजर्वाइर बोलते हैं तो इसे भी आप याद रखें अब यह रिवर और आगे बढ़ेगी तो राइट साइट से एक ट्रिब्यूटरी आके इसमें मिलती है जिसका नाम है नॉयल और फिर इसी समय एक थोड़ा आगे अगर हम बढ़ेंगे तो एक ट्रिब्यूटरी लेफ्ट साइट से आएगी जिसका नाम है तुरुननी मुत्तल नाम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन जब हम ट्रिक बताएंगे और आप एक दो बार इनको रिवाइस करेंगे तो आप इसली याद हो जाएंगी आपको इस सुब चीज है थोड़ा अलग सा नाम है तो इसली भी आपके दिमाग में रहेगा वैसे तो थोड़ा सा औ और आके बढ़ेंगे तो यहां से अमरावती आके मिलेगी फिर एट लास्ट एक ट्रिब्यूटरी इसमा के मिलती है इसको हम कोली दम बोलते है यहां आगे यह आपका माउथ औफ कृष्णा कहलाता है जो पॉमपर तामिल नाडू में है और फर्दर यह जाके आपकी बे ऑफ एंगॉल में जाके सब मर जाती है उसमें जाके मिल जाती है तो यह तो स्ट्रक्चर था कावेरी रिवर्स सिस्टम का आपने देखा होगा इसमें बहुत अजीब अजीब से नाम है रिवर के आज़ाद काफी लोग इनसे फैमिलियर भ तो अब ट्रिक देखते हैं, so friends as you can see मैंने आपे right और left tributaries दोनों लिखी हुई हैं और सब sequence wise लिखी हुई हैं और आपको एक चीज में पहरे बताना भूल गया था, मैंने आपको right side में अमरावती तक सारी tributaries बताई थी बट एक last में tributary रहे गई थी जिसका नाम है नंगंती तो अगर नंगंती की बात करें तो यह मान लिएगर यह Papari River जा रही है यह Papari River है और यहां से last में अमरावती आकर इस से से मिल राइट साइट से तो अगर यहां से अमरावती में आके नंगंती मिलती है तो आपको यह याद रखना है कि नंगंती भी एक लास्ट बरिवर्थी मैं आपको वहाँ बताना भूल गया था तो स्टार्ट करते हैं ट्रिक तो जो राइट ट्रिब्यूटरी हैं उसको आपने रामाएट तो पता ही होगी रामाएट में राम जी के भाई लक्षमन जी थे उनके नाम से आपको याद रखनी है यह ट्रिक है लक्षमन तीर्था के लिए हम लिखेंगे लक्षमन कबानी के लिए हम लिखेंगे का स्वर्नावती और नयोल जो है उसके लिए हम लिखेंगे स्वर और नेम तो यह मिलके बना स्वर नेम आगे देखते हैं अम्रावती के लिए हम लिखेंगे अक्षरों में और नंगनती के लिए हम लिखेंगे नाम तो जो आपके trick बन जाएगी वो बन जाएगी लक्षमन का स्वर्निम अक्षरों में नाम तो आपको एक simply एक line याद रखनी है लक्षमन का स्वर्निम अक्षरों में नाम जहां लक्षमन से आपको लक्षमन तीर था याद रखना है कस करें तो देखते हैं क्या बनती है ट्रिक हें बती के लिए मैं लिखोंगा हम यगाची के लिए मैंने लिखा यहां शिमसा के लिए मैंने लिखा शिमला अरकावेती के लिए मैंने लिखा आकर चोवरी के लिए मैंने लिखा चोरी तुरनन्नी मुट्टल के लिए मैंने लिखा तो नहीं कोलिदम के लिए मैंने लिखा करेंगे तो आपकी जो ट्रिक बनी वो बनी हम यहां शमला आकर चोरी तो नहीं करेंगे तो हम से आपको हेम मतियाद रखना है यहां से यागाची शिम्ला से शिम्षा आकर से आरकावती चोरी से चोवराई तो नहीं दो वर्ड है तो आपको इसको ऐसे याद रखना है तो से तुरू और नहीं से नननी मुत्तल ओके और लास्ट मैं करेंगे से कोली दम तो इस तरीके से आपको यह दोनों ट्रिब्यूटरी याद रहेंगी आपको पहले ट्रिब्यूटरी यह याद रखना है लक्षमन का स्वर्ने मक्षरों में नाम और दूसरे के लिए आपको याद रखना है हम यहां शिम्ला आकर चोरी तो नहीं करेंगे तो फ्रेंट्स इस तरह से आपकी पैनिसुलर रिवर भी कवर हो गई है और वी वांड की आपका फीड़बैक जो भी आपका फीड़बैक है प्लीज आप फीड़बैक जरूर दें जैसे मैंने अभी यह रिवर्स कवर की हैं और आप आगे क्या चाहते हैं मुझसे कि मैं क्या कवर अप करूँ आपके लिए तो वो भी बताएं प्लीज इस चैनल को और बढ़ावा देने के लिए इसको सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर भी करें इस चैनल को और अभी के लिए बहुत बहुत शुक्री आप सब्सक्राइब करें